नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं reliance jio कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि reliance jio कंपनी की तरफ से जो ब्रॉडबैंड प्लान है, मतलब जियो फाइबर का जो प्लान है, वो यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है सिर्फ 198 रुपए से। दोस्तों, reliance jio कंपनी की तरफ से काफ़ी ज़बरदस्त ऑफर यहाँ पर आप लोगों के लिए लॉन्च किया गया है। इसके बारे में पूरा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। और हाँ, इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल पर आपने बिल्कुल सही देखा, Unlimited इंटरनेट आपको मिल रहा है सिर्फ 198 रुपये के अंदर। पूरा डिटेल्स चलिए इस वीडियो के अंदर जान लेते हैं। दोस्तों, हो सकते हैं कि आप काफ़ी दिन से कुछ दूसरे कंपनी के ब्रॉडबैंड सर्विस को यूज़ कर रहे हैं। हो सकते हैं आप एयरटेल के ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहे हैं, एसीटी यूज़ कर रहे हैं या किसी भी type of broadband service use कर रहे हैं। और आपको पता है, एक नया ब्रॉडबैंड कनेक्शंस अगर आप लगवाना चाहते हैं तो पुराने वाले ब्रॉडबैंड कनेक्शंस को आपको छोड़ना पड़ेगा। और बहुत सारे ऐसे ब्रॉडबैंड कंपनी है जो आपको कोई रिफंड भी यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करता, और आपके जो एग्जिस्टिंग ब्रॉडबैंड प्लान है वो काफ़ी सस्ते और काफ़ी बढ़िया तरीके से चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ वो मेगा वाला ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहा हूँ। मुझे यहाँ पर डेढ़ सौ एमबीपीएस वाले प्लान सिर्फ साढ़े छः सौ रुपये के अंदर मिलते हैं, जहाँ पर अगर मैं एयरटेल कंपनी की बात करता हूँ तो वहाँ पर मुझे नौ सौ निन्यानवे रुपये मतलब हज़ार रुपये खर्च करना होता है। तो इसी कारण से जो मेगा वाला ब्रॉडबैंड है वो मैं यूज़ करता हूँ और काफ़ी सेटिस्फाइड भी हूँ। लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पर चला जाता है, काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि मेरा जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन है वो ठीक तरीके से काम नहीं करता। हो सकता है कि कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया या किसी भी कारण से मेरा ब्रॉडबैंड कनेक्शन जो वो ठीक तरीके से काम नहीं करता। लेकिन मेरा जो काम है वो तो चलते रहना चाहिए। मैं यूट्यूब पर आप लोगों के लिए कॉन्टेंट बनाता हूँ, वीडियोज़ बनाता हूँ, तो मेरा जो कंटिन्यूस इंटरनेट है वो यहाँ पर लगते हैं। तो वैसे एक टाइम के अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे एक बैकअप ब्रॉडबैंड कनेक्शंस लेना पड़ता है, या ब्रॉडबैंड में नहीं कहूँगा, बैकअप इंटरनेट कनेक्शंस लेना पड़ता है। अभी देखिए, मेरा जो कंजप्शन रेट है, मेरा जो इंटरनेट कंजप्शन रेट है, मुझे नॉर्मली मोबाइल इंटरनेट से नहीं काम चलेंगे, मुझे एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन से लेना पड़ेगा। अभी देखिए, अगर मैं एक बैकअप ब्रॉडबैंड कनेक्शन यहाँ पर लेना चाहता हूँ तो मुझे और बहुत ज़्यादा खर्चे यहाँ पर हो जाएंगे। वो कितने लोग हैं जो मेनली बैकअप ब्रॉडबैंड कनेक्शन रख पाते हैं। Reliance Jio कंपनी की तरफ से इस पर्टिकुलर चीज़ को देखा गया है और सिंपली आप लोगों के लिए एक बैकअप ब्रॉडबैंड कनेक्शंस का बंदोबस्त यहाँ पर किया गया है काफ़ी सस्ते में। दोस्तों, अगर किसी भी कंपनी का मेन ब्रॉडबैंड यूज़ करते हैं, वहाँ पर अगर किसी भी टाइप ऑफ प्रॉब्लम आप फेस करते हैं तो अभी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Reliance Jio कंपनी की तरफ से एक ऐसा प्लान को लॉन्च किया गया है जो है सिर्फ 198 रुपये वाला प्लान, जो एज ए बैकअप ब्रॉडबैंड काम करेंगे, जिसके अंदर आपको 10 एमबीपीएस का स्पीड और Unlimited इंटरनेट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। 10 एमबीपीएस के स्पीड के साथ Unlimited इंटरनेट, और वो भी सिर्फ 198 रुपये के अंदर। दोस्तों, किस तरीके से ये बैकअप ब्रॉडबैंड आपको लगाना है मैं आपको बाद में बताता हूँ। सबसे पहले जो प्लान्स यहाँ पर लॉन्च किया गया उसके बारे में बातचीत कर लेते हैं।
फॉर एग्जाम्पल आपका जो मेन ब्रॉडबैंड कनेक्शन है उसके अंदर आपने सौ एमबीपीएस वाला प्लान लिया। अभी बैकअप ब्रॉडबैंड के अंदर अगर आपको 10 एमबीपीएस का प्लान यहाँ पर दिया जाता है तो डेफिनेटली वो आप लोगों के लिए सफिशिएंट नहीं होंगे। तो यहाँ पर प्लान अपग्रेडेशन का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। अगर आपको लगा कि आपके जो मेन कनेक्शन है, मेन जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन आप यूज़ कर रहे हैं वो एक दिन के लिए बंद रहेंगे और एक दिन के लिए आप मेनली अपने स्पीड को यहाँ पर बढ़ाना चाहते हैं तो वन नाइन्टी एट रुपये वाले प्लान से आपने तो बैकअप कनेक्शन लगा लिया दस एमबीपीएस के स्पीड के साथ, लेकिन वहाँ पर अगर आप इक्कीस रुपये खर्च करते हैं तो वो तीस एमबीपीएस पर कन्वर्ट हो जाएंगे और अगर आप बत्तीस रुपये खर्च करते हैं तो यहाँ पर एक सौ एमबीपीएस का स्पीड मिलेंगे, मतलब यहाँ पर एक दिन के लिए आपके स्पीड जो वो एक सौ एमबीपीएस पर कन्वर्ट हो जाएंगे। दोस्तों आपको ये लगा कि देखो मेरा जो मेन कनेक्शन है वो दो दिन के लिए बंद रहेंगे, तो दो दिन वाला भी नेटवर्क अपग्रेडेशन प्रोसेस यहाँ पर Reliance Jio कंपनी की तरफ से प्लान्स को लॉन्च किया गया है। दो दिन के लिए अगर आप अपने, अपने स्पीड को तीस एमबीपीएस पर अपग्रेड करना चाहते हैं तो यहाँ पर खर्च होंगे थर्टी वन रुपीज़ और सौ एमबीपीएस के अंदर अपग्रेड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको खर्च होंगे फिफ्टी टू रुपीज़। तो फिफ्टी टू रुपीज़ वन नाइन्टी एट के ऊपर भी आप अगर देंगे तो आपकी स्पीड जो है वो सौ एमबीपीएस पर चला जाएगा। और अगर आप सात दिनों के लिए मेनली बैकअप रखना चाहते हैं तो यहाँ पर एक सौ एक रुपये तीस एमबीपीएस स्पीड के साथ और यहाँ पर वन फिफ्टी टू रुपये एक सौ एमबीपीएस स्पीड के साथ आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो चीज़ को मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ, बैकअप ब्रॉडबैंड कनेक्शंस लेने के लिए हर महीने आपको 198 देना होगा। उसके बाद वो आपके एज ए बैकअप रहेंगे। जब भी आप जो यहाँ पर मेन कनेक्शंस यूज़ कर रहे हैं वहाँ पर नेटवर्क नहीं रहेंगे या कोई भी इंटरनेट कनेक्शंस नहीं आएंगे तो ये बैकअप कनेक्शंस एक्टिवेट हो जाएंगे। तो उसके लिए आपने 198 दिया, जहाँ पर 10 एमबीपीएस का स्पीड अनलिमिटेड डेटा दिया जा रहा है, यहीं तक सही है। उसके बाद अगर फॉर एग्जांपल जो 10 एमबीपीएस का स्पीड है वो आप लोगों के लिए सफिशिएंट ना होते हैं तो यहाँ पर तीन टाइप ऑफ प्लान लॉन्च किया गया है, एक दिन, दो दिन और सात दिन, जिसके लिए पूरा जो प्लान डिटेल्स मैंने बता दिया। यहाँ पर आप 10 एमबीपीएस को 30 एमबीपीएस अपग्रेड कर सकते हैं या 10 एमबीपीएस को 100 एमबीपीएस पर अपग्रेड कर सकते हैं। उस हिसाब से आपको पैसे यहाँ पर पेमेंट करना होगा। स्क्रीन के ऊपर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे ये चीज़, ठीक है। तो ये था पूरा डिटेल्स बैकअप कनेक्शंस के लिए, क्लियर हुआ। सेकेंड चीज़ की अगर मैं बात करता हूँ, ये जो लोग मेनली बैकअप कनेक्शंस ले रहा है वो फ्री में एस टी वी भी ले सकते हैं, मतलब सेट टॉप बॉक्स जो है वो घर पर अगर टेलीविजन देखते हैं तो वहाँ पर सेट टॉप बॉक्स का भी अपग्रेडेशन ऑफर यहाँ पर दिया गया है। मेनली दो प्लान को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। पहला प्लान जो वो सौ रुपये वाला प्लान, जहां पर हर महीने आपको सौ रुपये देना होगा, जहां पर आपको फ्री एस टी वी मतलब फ्री सेट टॉप बॉक्स यहाँ पर दिया जाएगा। उसी के साथ 400 लाइव चैनल्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा, 6 ओ टी टी एप्लीकेशंस और यूट्यूब के सब्सक्रिप्शंस दिया जाएगा। ये था सौ रुपये वाले प्लान। सेकेंड और एक प्लान है दो सौ रुपये वाले प्लान, जिसके अंदर फ्री सेट टॉप बॉक्स दिया जाएगा, 550 लाइव चैनल्स आप देख सकते हैं, उसी के साथ 14 ओ टी टी आपका सब्सक्रिप्शन प्लस यूट्यूब के सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है। तो ये था दो सौ रुपये वाले प्लान। मतलब जो बैकअप प्लान है वो अगर आप लेना चाहते हैं तो मिनिमम आपको पाँच महीने के लिए लेना होगा। तो यहाँ पर पाँच महीने के लिए आपको टोटल खर्च पड़ेंगे चौदह सौ नब्बे रुपये। अभी आप ये बोलेंगे कि भाई अगर 198 पर महीने होते हैं तो पाँच महीने के लिए चौदह सौ नब्बे रुपये किस तरीके से होते हैं? पाँच महीने के लिए आपके टोटल खर्च होते हैं नौ सौ नब्बे रुपये प्लस पाँच सौ रुपये का इंस्टॉलेशन कॉस्ट आपको यहाँ पर देना होगा। जो बैकअप ब्रॉडबैंड कनेक्शन आपको लगाया जाएगा पाँच सौ रुपये का इंस्टॉलेशन कॉस्ट यहाँ पर आपको देना होगा।
अगर मैं एस की बात करता हूँ, मतलब सेप्टो बॉक्सेस की बात करता हूँ, अगर आप एक सौ रुपये वाले प्लान यहाँ पर लेना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये आपको इंस्टॉलेशन चार्ज देना होगा। अगर आप दो सौ रुपये वाले प्लान को लेना चाहते हैं तो हज़ार रुपये आपको इंस्टॉलेशन चार्ज देना होगा। तो पूरा जो हिडन चार्जेस है मैंने बता दिया। एक नंबर jio की तरफ से यहाँ पर दिया गया है, जो नंबर के ऊपर कॉल करके आप मेनली जियो फाइबर को बुक कर सकते हैं, ये जो बैकअप प्लान है वो बुक कर सकते हैं। नंबर जो है six triple zero eight six triple zero eight, ये जो पर्टिकुलर नंबर है यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं और jio का बैकअप ब्रॉडबैंड के लिए आप बुक कर सकते हैं। मेरे ख्याल से ये जो पर्टिकुलर चीज़ है jio की तरफ से काफ़ी ज़बरदस्त लॉन्च किया गया, क्योंकि मार्केट के अंदर इस तरीके का कॉन्सेप्ट अभी कोई भी कंपनी लॉन्च नहीं किया। अभी jio की तरफ से ये पर्टिकुलर चीज़ करने के साथ साथ अपने ब्रॉडबैंड को और भी ज़्यादा एक्सपेंड कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो जब भी jio के बैकअप प्लान को यहाँ पर यूज़ कर, करना स्टार्ट करेंगे तो अगर उन्हें अच्छे लगते हैं jio का सर्विसेज तो डेफिनेटली वो एज ए बैकअप से मेन कनेक्शन से जियो फाइबर यहाँ पर करना चाहेंगे। तो इससे जियो फाइबर का जो सेल है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट बढ़ भी सकते हैं। तो मैंने पूरा डिटेल्स आपको बता दिया जियो फाइबर का जो 198 रुपये वाला बैकअप प्लान है वो क्या है। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया लेकिन पूरा जो कॉन्सेप्ट है मैंने आपको क्लियर कर दिया। इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन रहते हैं तो बेझिझक आप comment सेक्शन में comment करके मुझे पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपके comment का रिप्लाई यहाँ पर दूंगा। उसी के साथ साथ अगर आपने अभी तक आपके चैनल Tech Scan को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके एक सब्सक्रिप्शन बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं हमारे लिए। तो thanks for watching, bye and take care. आपसे उससे मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्त अपना ख्याल रखिएगा।